हेलो स्टुटिंट्स आज हम पढ़ेंगे ओला ओनलाइन अनलेटिकल प्रोसेसिंग डॉक्टर एफ कोड ने दी थी 1994 में एक सॉफ्ट्वेर है जो क्या करता है जो डेटा की आनलेसिस को प्रोवाइड करता है आप इसमें जो यूजर्स है वो डेटा को अनलाइस करते हैं और वो कौन से डेटा अनलाइस करेंगे जो डेटाबस में स्टोर्ड होगा अब जो ओलाब है वो मल्टी डैमेंशनल व्यूद आपको देता है प्रोवाइड कराता है यहाँ पर कुछ ओलाब के सॉफ्ट्वेर्स है आईबियम कॉंगोस, माइक्रोस्ट्राटेजी, OBI, IEE, ICQ और भी बहुत सारे इसके सॉफ्ट्वेर्स है अब यहाँ पर मैंने एक् क्यूब है सपोज मैं कोई भी सेल्स की रिपोर्ट बना रही हूँ और उसे मल्टी डैमेंशनल क्यूब में फिट करना चाहती हूँ तो मैंने उसके लिए फाइब डैमेंशन बनाई है सेल्स पर्सन, सेल्स अमाउंट, प्रड़क्ट, मन्द और इयर तो जो टाइग्राम है उलाप का वो ये बोलता है कि जो हमारे डेटा बेसिस हैं महां से हमने डेटा को फेच किया और वो डेटा वेर हाउस में रख दिया तब फिर हमने क्या कराए डेटा वेर हाउस में जो भी डेटा पड़ा हुआ है हम क्या करेंगे उसको अनलाइस करेंगे किसकी हल्प से करें करेंगे। ओलाप की help से यहां पे मैंने क्या करा है डेटा क्यूब बना हैं। डेटा क्यूब में different dimensions हैं। जैसे कि मैंने यहां पे बताया था कि मैं कॉनसे dimensions ले रही हूं, sales person, sales amount, product, month and year। यहां पे यह end users हैं, जो अपनी queries को क्या कर रहे हैं। ओलाप क्यूविं में प्रेजेंट कर रहे हैं, वहां से डेटा लेकर और उसको अनलाइज कर रहे हैं, यहाँ पर basically, main motive URL आपको क्या है, यह जो जब आप retracement को अनलाइज करते हो, तो वहाँ पर यूजर उसमें जो भी आपने डिटर को अनलेसिस क्या है वहाँ पे जो decision making होती है वो आपका better हो जाती है Thank you, have a nice day